फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल हिंदी गुरुजी। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि NEET UG 2021 all India counselling जो है आपकी स्टार्ट हो चुकी है। मैंने मॉर्निंग में आपको वीडियो प्रोवाइड कराया था और जब इसका ये लिंक एक्टिवेट हुआ था रजिस्ट्रेशन का, तब भी मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराया था, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा टोटल कि आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या प्रोसेस है उसका, पूरा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, क्या प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का, पूरा डिटेल्ड मैं आपको वीडियो बताने वाला हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप स्किप कर देते हैं तो आप सभी जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश है कि अगर एक बार आप रजिस्ट्रेशन जो है कर देते हो, आपको अगर सीट मिल जाती है तो आप किसी दूसरे राउंड के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे। ये साफ साफ मेंशन हो रखा है, राइट। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए मैं बता दूं आपको, रजिस्ट्रेशन जो आपका all India quota first round का होगा वो 19 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं और ये जो रजिस्ट्रेशन है 24 जनवरी तक इसकी रजिस्ट्रेशन कराए जाएंगे और इसकी पेमेंट की भी लास्ट डेट 24 जनवरी ही, ही रखी गई है। चॉइस फिलिंग की जो डेट है वो आप 20 जनवरी से स्टार्ट होगी इसकी चॉइस फिलिंग और 24 जनवरी तक इसकी चॉइस फिलिंग कराई जाएगी, राइट। अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो 19 जनवरी को वीडियो बना रहा हूँ, आप नीचे देख सकते हो राइट हैंड नीचे कॉर्नर पर टाइम भी आप देख सकते हो, मैं 19 जनवरी को ही वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर ये चॉइस फिलिंग नहीं होती तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको चॉइस फिलिंग भी बता दूंगा कैसे चॉइस फिलिंग करनी है। फिलहाल मैं रजिस्ट्रेशन का आपको बता देता हूँ कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले आप आएंगे MCC की ऑफिशियल वेबसाइट पर, मैं अपने टेलीग्राम पर इसको शेयर कर दूंगा लिंक को, और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना फ्रेंड्स। टेलीग्राम पर मैं सभी इन्फॉर्मेशन आपको देता रहूँगा और जितनी भी पीडीएफ वगैरह है चॉइस फिलिंग के रिगार्डिंग वो सभी पीडीएफ भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा, राइट। यहाँ पर आपको आना है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ से आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सबसे पहले यहाँ पर करना है न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन का ओपन हो जाएगा। इस तरह का आपके सामने रजिस्ट्रेशन आएगा। यहाँ पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन होगी जिसको आपको पढ़ लेना है। आपको करना है यहाँ पर I agree पर क्लिक। जैसे आप I agree के बॉक्स पर यहाँ पर टिक करते हैं आपके सामने रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको जो डिटेल भरनी है वो एकदम ऑथेंटिक करेक्ट डिटेल भरीगा। रोल नंबर आपको अपने एडमिट कार्ड पर या आपका जो रिजल्ट आया था नीट का उस पर होगा, एप्लीकेशन नंबर भी होगा, कैंडिडेट आपका क्या नाम है नीट के रिजल्ट में वो यहाँ पर मेंशन करना है, आपका मदर का नेम क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, और ये कैप्चर जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है यहाँ इस बॉक्स में आपको मेंशन करना है और उसके बाद सबमिट पर करना है, ठीक है। तो मैं ये सभी डिटेल फिल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने सारी डिटेल यहाँ पर फिल कर दी है। Roll number, application number, candidate का नेम, मदर का नेम, आपका मदर का नेम आपको देखना होगा Application Form पर आपको जो मेंशन किया वही डालना है। डेट ऑफ बर्थ आपकी जो एक्चुअल है वही date of birth. Captcha fill करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है।
उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है, कंफर्म पासवर्ड। कैप्चा डालने के बाद सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। ये पासवर्ड आप जब डालेंगे तो पासवर्ड आपका 13 करेक्टर का होना चाहिए, मतलब 13 करेक्टर का, जिसमें एक नंबर, स्पेशल करेक्टर और कैपिटल अक्षर, स्मॉल अक्षर, ये सभी तेरह करेक्टर का होना चाहिए। उसके बाद आप save and submit and next पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कंफर्मेशन मांगा जाएगा जिसमें आपको यस कर देना है। जैसे फ्रेंड्स आप इस पर यस करेंगे, आपके नंबर पर जो ओटीपी जाएगा और ईमेल पर जो आपने डाला है उस पर ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी डालना है आपको यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो कम्प्लीटली भर चुका है, आप देख सकते हो कंप्लीट लिखा आ चुका है रजिस्ट्रेशन फॉर्म के सामने। अब आपको क्या करना है, Application Form भरना है। Application Form के लिए आपको नीचे जो देखने को मिल रहा है फिल Application Form जो रेड कलर में, उस पर आपको टिक करना है। जैसे ही आप इस पर टिक करोगे आपको यहाँ पर अपना जेंडर और नेशनलिटी देखने को मिलेगी जो कि चेंज नहीं होगी। उसके बाद रिलीजन आपको डालना है, कैटेगरी आपकी क्या है वो डालना है, सब कैटेगरी क्या है वो डालना है आपको, ठीक है। उसके बाद अगर आप पर्सन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो है तो यस, नहीं तो नो करना है। उसके बाद अदर इन्फॉर्मेशन में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पर बोला गया है कि अगर आप आर्म्ड फोर्स मेडिकल कॉलेज में जाना चाहते हो तो यस करेंगे, अगर नहीं जाना चाहते हो तो नो करेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कंफर्मेशन मांगा जाएगा यस और नो, तो आपको यस पर टिक करना है। जैसे ही आप यस पर टिक करेंगे आपके सामने क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करने को आ जाएगी। तो आइए क्वालिफिकेशन डिटेल मैं आपको बता दूं, ये जो क्वालिफिकेशन डिटेल मांगी गई बेसिकली दिल्ली वाले स्टूडेंट्स के लिए मांगी गई है। तो अगर आप दिल्ली से नहीं है तो आपको अदर पर टिक करना है, राइट। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अदर स्कूल स्टेट, कहाँ से स्टेट से आपने ट्वेल्थ पास किया था वो डालना है। पासिंग स्टेटस क्या है, पास है कि परसिंग है क्या है वो डालना है। पासिंग ईयर ही डालना है, रोल नंबर क्या था, ट्वेल्थ पासिंग स्टेट कौन सा था, उसके बाद स्कूल नेम क्या था, एड्रेस क्या था, पिन कोड डालना है। पिन कोड आप गूगल पर सर्च कर सकते हो। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कंफर्मेशन मांगा जाएगा तो आपको यहाँ पर एस पर टिक करना है। जैसे ही आप एस पर टिक करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर काउंसलिंग के कौन कौन सी किसमें काउंसलिंग करानी है वो यहाँ पर देना होगा। मतलब यहाँ पर all India quota, deemed universities, ठीक है, आर्म्ड फोर्स मेडिकल कॉलेज मैंने टिक नहीं किया था तो उस पर मैं टिक करूँगा नहीं। मुझे सबसे पहले ऑल इंडिया पर काउंसलिंग करानी है, ठीक है, ओपन सीट पर काउंसलिंग करानी है। अगर आपको बीएससी में काउंसलिंग करानी तो बीएससी नर्सिंग सेंट्रल इंस्टीट्यूट पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं करता हूँ ऑल इंडिया पर टिक, उसके बाद यहाँ पर डीम्ड यूनिवर्सिटी पर टिक करूँगा और उसके बाद ओपन सीट पर यहाँ पर टिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आप फीस देख सकते हो, जो नीचे आपको फीस देखने को मिल रही होगी दो लाख पाँच हज़ार रुपये, जिसमें फ्रेंड्स आपकी पाँच हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन FEE और दो लाख रुपये आपकी नॉन रिफंडेबल, जो कि फ्रेंड्स रिफंडेबल है, जो कि आपको यहाँ पर सिक्योरिटी फ़ी के तौर पर रखी जाती है, ठीक है। तो ये फीस आपको यहाँ पर लगने वाली है, मतलब ये फीस जो है वो अलग-अलग लगती है। आप जिस भी सीट के लिए काउंसलिंग कराना चाहेंगे उस सीट के लिए फीस लगेगी। और फ्रेंड्स कई स्टूडेंट्स मुझसे ये पूछ रहे थे कि सर फीस कितनी है, तो फीस देखिएगा आपको मैं एक सेपरेट वीडियो दे दूंगा ला करके, लेकिन अगर आप फीस की बात करते हो तो यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। हालांकि अभी चॉइस फिलिंग तो नहीं होगी, लेकिन आप ये ये तय कर सकते हो किस किसमें आपको चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। उसके बाद फीस की बात करूं तो फीस के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें आपको बता दूंगा कि किसमें आप सीट में काउंसलिंग कराते हो तो क्या फीस लगेगी। तो यहाँ तक आपकी डिटेल पूरी फिल हो जाएगी। आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ तक आपकी पूरी डिटेल कंप्लीट होगी। बस आपको अपना एड्रेस डालना है, उसके बाद अपना प्रिंट आउट ले लेना है, ठीक है। उसके बाद सेव सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपके सामने आपका एड्रेस डालने को आएगा तो आपको अपना दोनों एड्रेस डाल देना है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सही पूरा सेम है तो आपको जो कॉलम दिख रहा है सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, उस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपका जो फाइनल सबमिट उसके बाद कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो डिटेल है वो पूरी फिल हो जाएगी और आपको अपना फाइनल सबमिट यहाँ पर कर देना है, ठीक है। फाइनल सबमिट उसके बाद हो जाएगा ये। देन फ्रेंड्स आपको फाइनल सबमिट होने के बाद यहाँ से आपको पेमेंट करना है। और पेमेंट के लिए देखिएगा यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिल रहा होगा कि टोटल यहाँ पर अवेलेबल चॉइस कितनी 106 है। तो मतलब मैंने यहाँ पर एक तो डीम्ड यूनिवर्सिटी की और ओपन सीट पर टिक किया था, ऑल इंडिया सीट पर टिक किया था, तो इतनी चॉइस मेरे पास है कि जब चॉइस फिलिंग होगी तो मैं इतनी चॉइस वहाँ पर कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको फ्रेंड्स ऊपर देखने को मिलेगा लेफ्ट हैंड साइड में पे रजिस्ट्रेशन FEE, इस पर आपको टिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है दो लाख पाँच हज़ार रुपये देखने को मिल रहा होगा। जैसे जैसे आप डीम्ड की करेंगे या बीएससी की करेंगे तो फीस वो जो है उस तरह से फ्लक्चुएट करती रहेगी। आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है, I agree पर करना है, प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करते हो फ्रेंड्स आपके सामने नेक्स्ट टैब ओपन होगी और वहाँ पर आपको पेमेंट कर देना है, ठीक है। और यहाँ से आपको प्रोसीड टू पेमेंट कर देना है।